जी 2022 में एलेक्षन होने उला है जैसा कि आपको भी पता होगा तो क्या कह रहे हैं किसकी सरकार आनी जाए अगले योगी की ऐसा क्यों कोई काम अरे बहुर किसी की लग नहीं रही है कि सरकार अच्छा लग गया है योगी का अब अब अच्छा कौन सा काम है जो आपको बहुत अब आया योगी जी का योगी जी शारक अच्छी बन गई है सच्छता दिख रही है नोकरियां भी आप और को रोजगार की बास करे तो तो रोजगार अब पर शोचार दोहार मिलेगा नोकरी आई हैं लोग पश्यार अनना जबाप scot तैयारी अच्छी है तो मैं सफल होंगा नहीं अच्छी है तो चाहिए किसी की भी सरकार रहे साड़े चार साल का जो रिपोर्ट कार्ड है उसमें अभी तक मतलब कोरोना ही चल रहा था अब पुराना क्या था क्या नहीं था हमको उसे मतलब नहीं अभी जब है वैकंसी आ रहे योगी आना जरूरी है या खले से या फिर आमाजमी पार्टी कोई भी आ सकते हैं पार्टी कहां से आएगे यहां दिल्ली तक है वहीं सीमित रहेगी और उसके घ्राइब अच्छा काम नहीं किया आँ आप दिल्ली वाले जाने नहीं लेकिन यहां कि यह बारे मता रही ना सबस्ता और साथ सब्सक्राइब उसमें देखिया 50ीड पर्संट अनली विरॉजगारी अर यह डिली में कितनी है लेकिन फिर भी वहां 16.69 फिर्षिवारी है नहीं है? और झीक काहें बहुत अच्छी काम किया में पॉलिटिकल भूट देखता नहीं हूँ एक्चलि यह है कि अपना सिर्फ एक ही काम है पढ़ना है एक जांप करता है खतम करना यहां से तंसन मूट कि आपको अधिकार है काम सब अधर कार किया है दो पार्ट होते सब एक निगेटिव पॉस्टिव अगर पॉस्टिव पिन्च ने बहुत ज़्यादा रोजगार दिया है उनकी संद्रों रोजगार मिला हूँ कि यह देखिए कि काश्ट बाइस ना हो बस काश्ट बाइस यह उन्होंने मेरिड वेस्ट यह यूपी मेरिक में उझे लगता है जहां तक उनके पास पोस्ट जो भी आई थी वह काश्ट बाइस जादत चल गई है क्योंकि मैं उसमें खुद बताता हूं कि मैं अकली हूं यह हम तो मुझे पता है क्या जा रहा है कहा नहीं जा रहा है कोई नई पार्टी बननी चाहिए है यह दोनों भाइय लोग तो कह रहे हैं कि योगी सरकार रहा है जाहिए उन्होंने रोड अच्छी बनवाई है मुझे रोड से क्या लेना ना दे पूरानी सरकार में उन्होंने कितना पूरा किया चौफीस घंटे सहर में मतलब बिजली देने का वादा किया था डारा गण्टे गाओं में क्या लग रहा है था था नो सबस्क्राइब कोछ बहुत सारे चीज़े आये का में लुट सारे कान dengan अजैसे तो इस ट्रेट्व पढ़ाया गया पेट्रोल का समस्या बहुत थे तो लग रायत्तink चाहिए आपको सहेल चाहिए पढ़ाय के प्राइमरी में देखे वहाँपे कितने बच्चे से जयादा दूटीचर हो गए हैं और वहाँपे बच्चे हैं ऑच आप इसलिए नहीं गयादा क्योंकि वहाँ पढ़ाने वालग वोला कोई ही नहीं वहाँ जाते हैं जो प Annyeong पर टेबल पे रखे सो रहे हैं तो दिल्ली में जो प्राइमरी स्कूल है उसको इंग्लिस मेडियम जैसा बना दिए पढ़ाई की विवस्था उन्होंने योगी सजी से ज्यादा अच्छी की है दिल्ली में ज्यादा अच्छा है अगर इस्टडी की बात की जाए तो तो के जि मैं पूरा फैक्ट बात करता हूं मैं यह नहीं देखता कौन सरकार क्या कर रहें क्या नहीं करें अब वो रोजगार आ लेडी वो यारो है उनसे क्या पुछे जाए बाटी कौन बेटर है योगी की बननी चाहिए ऐसा क्या काम किया कोई एक काम या दो काम गिना यह जो अच मतलब सब कुछ दंग से चल रहा है उसके बाद से हर भी भाग में जाईए आप उसके देखिए सुरच्छा की बात की जाए जो उन्होंने एंटी रोमियों दीखने ना दिखने की क्या बात है सुरच्छा तो है यह फिदाल लड़किया पहले इलाबाद में हम आये तो लड लड़कियों की संख्या दस परसंट से अब लड़कियों की संख्या हम जाते कोचिन इस्ट्यूट जहां देखते हैं तो आप इस एची सरकार है जो जाध धरम दे काम करें हिंदू मुश्लिम सी जो भी हो या दो मतलब यह सब नहीं है अकलेस जो भी थे लास्ट में। अच्छा करके मामले काम नहीं किया वाले सिंखर रॉजगार करें पुलिस की विकेंसी कराई लेकिन कोई कुल्य तो नहीं अभी तक किलियर रोकने वाले हमी लोग अभी तो यह जैसे दोबंदे हैं पहुंच जाते हैं पहुंच के जाके करें तो लगाएगा यह वाके ठीक है सा काम किया यह यूग ने बताइए यह बुरा किया अपना सब लेकिन कुछ उनकी अच्छाहिया बताईए दिखें हम यह आदो हैं हम तो जातिवाद कर रहे हैं बाई सीधा सीधा खुला सीधा सिस्टम है यह विकाज का से कोई मतलब नहीं और क्या वह यह बैस से सहमत है हम पहली हमाइक फोबिया है क्या वोले हम इस से पुझे यह पॉलि सब्सक्राइब हमारी समंधानिक बॉड़ी है सवाल उठा हुआ है ऐसा पहले काभी नहीं देखा गए काफी ऐसे बॉड़ी है मैला हो चुना होग है इन समय जो इस तरहीं में आरोप लगे हैं यह कईने कई इस गवर्मेंट की वह बहुत ही खिलाप हैं और ऐसे गवर्में सब्सक्राइब है उसमें मुझे लग रहा कि जो गवर्मेंट है उसको तो हटना ही चाहिए मेरे हसाब से बिल्कुल हटना चाहिए वहां से क्योंकि जो हमारा समंधानिक संस्ता हैं अगर उनका हरास हो रहा है उनको नहीं होना चाहिए विकास अगर कर भी रहा है यह मानता ह लेकिन किसी चीज को देना इतना असान नहीं होता है तरीके से बारटन जो होता हूँ जंता पर आता है तो हाँ इसमें मेरे समझ में कि जो तरह हैं उनको कम करके जद मुझे बैटर लग रहा है ऐसे इस तरीके से होना चाहिए जूदा वह असस है रोज़गार के छेत्र में जो सरकार रहे हैं अज़सों अभील्ड कर लूग मुद्द्य उठा रहे हैं जेदल को हाले हम य। उआफ को इसाफ को सेटेस्वां हो चाहे मुद्डी सरकार गो वह जारी ऑपस्टाब इसासरी सब्सक्राइब कोई खराब नहीं है सारी राजनीति पर सब्सक्राइब किसी पार्टिकुल्ध एक परता है इसलिए में पार्टि खराब और कोई गंदी लगती है ठीक है क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कोई अन्नी इस बार मुख मंत्री बने अखलेश योगी को छोड़के जैसे आम आदमी पार्टी जैसे कुछ साल पहले मोधी जी को परधान मंत्री बना दिया जाए गया था गुजरात के मुख मंत्री के देखें मुख मंत्री के रही बात तो इस बार भी योगी आएंगे ठीक है उनके सामने कोई और चैरा नहीं है और जो भाई फतिजा बात चलना है वो लोग के वाल एक ही चीज को निटल करके अखलेश यादो अखलेश यादो जो मोधी को बोलते हैं ऐसा राजनिती थोड़ी करें वार बिदान सभाव में लेकिन सेंटा लोग लेकिन यह बात है कि इसमें जो पहले की अफिचा तुना शीटे थी इस बार कुछ कम आएंगे लेकिन सरकार कम आएंगी कम आएंगी लेकिक उसलोग दुखी भी है रोजगार के मुद्दे से और कुछ लोग इतना बढ़ गया हां लोगों को पर इसलिए वो अंसुस्ट है